बिग बॉस बारा के घर में दिनों फैमिली स्पेशल एपिसोड चल रहा है जिसके चलते बिग बॉस ने घर के सदस्यों को उनके परिवार वालों से मिलाने का तौफ़ा दिया बारा हफ्तो बाद अपनों को देख सभी कंटेस्टन्स काफी एमोशनल नज़र आये सुर्वी से लेकर करनवीर बोहरा तक सभी सदस्यों के घर से कोई ना कोई मिलने आया था वहीं अब श्रीसंद की वाईब भूबनेश्वरी घर में एंट्री करते ही अपने पती की हिम्मद बढ़ाती नज़र आई और उसके तुरंद बाद उन्होंने सुर्वी से मुलाकात की और उनको जम कर खारी खोटी सुनाई वहीं घर के बाहर भूबनेश्वरी की बातों ने फैंस का दिल जीत लिया है जिसकी वज़े से फैंस के साथ-साथ श्रीसंद की हेटर्स भी ट्वीटर पर उनकी तारीफ करते वे नज़र आ रहे हैं और सुर्वी को गलत बता रहे हैं तो चल ये दिखाते हैं आपको ऐसे ही कुछ ट्वीट love the way you stood for Shree Bhuvneswari ji was bang on Her anger against Surbhi was very much justified Loved Sanu and Tez KB loved your wife and kids Hope you will take into consideration the words said by your wife Deepak's father was genuine but felt that Deepak was overreacting That's the Indian lady Bhuvneswari well done Shree's wife has all the right to say what she said to Surbhi What Surbhi did to Shri is nothing in front of this. Surbhi is a thankless person. Shrishan, the pride of India. Bhubaneshwari, such an honest couple and really adore her supporting her husband like that. Surbhi Rana, not your mistake. Just that you grew in wrong hands. Is your bro for real? Man who wants to be a man or bro like him. All for money and fame. No respect. तो देखा आपने, फैंस जहां एक तरफ भूबनेश्वरी की जम कर तारीफ कर रहे हैं, वहीं बूसरी तरफ. Surbhi को thanksless person बता रहे हैं. वैसे आपको क्या लगता है? Surbhi और Shri Sand में कौन इस शो के final में जाना चाहिए? हमें कमेंच करके ज़रू बताएं और बिग बॉस से जोड़ी खबरों को जानने के लिए बने रहे हैं हमारे सब्सक्राइब.